जय भीम, नमो बुद्धाय। जैसा कि आपसे पहले भी चर्चा हुई थी कि देश के जितने भी सरकारी उपक्रम हैं उनको भारत सरकार के द्वारा या तो निगमीकरण किया जा रहा है या निजीकरण किया जा रहा है या उनको बेचा जा रहा है। इस बात को लेकर के All India S C S T railway employee association, जो देश का एक बहुत बड़ा कर्मचारी अधिकारी संगठन है अनुसूचित जाति जनजाति का, और रेलवे एक बहुत बड़ा डिपार्टमेंट जो सबसे ज़्यादा रोज़गार पैदा करता है बेरोज़गार युवकों के लिए, उस रेलवे के अंदर निगमीकरण के नाम पर, निजीकरण के नाम पर रेलवे को निजी हाथों में देने का काम किया जा रहा है। इस बात को लेकर के All India S C S T railway employee association ने 24 सितंबर की तिथि निर्धारित की है देशव्यापी आंदोलन करने की और विरोध प्रदर्शन करने के, जो कि All India S C S T railway employee association के द्वारा तो किया ही जाएगा। और हमने अन्य संगठनों से भी अनुरोध किया है, क्योंकि ये निजीकरण की प्रक्रिया मात्र रेलवे में नहीं शुरू हो रही है। ये निजीकरण की प्रक्रिया चाहे वो ऑयल कॉरपोरेशन हो, चाहे बैंक हो, चाहे वो एयर इंडिया हो, एलआईसी हो और एजुकेशन सिस्टम हो, सभी में निजीकरण का प्रक्रिया शुरू होने जा रही है। तो उसको लेकर के हमने 24 सितंबर को इसलिए आह्वान किया था कि 24 सितंबर को बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी के बीच में एक पैक्ट हुआ था, जो कि Puna Pact के नाम से जाना जाता था। और वो पैक्ट इसलिए हुआ था कि Babasaheb Ambedkar ने इस देश के वंचितों की आवाज़ को ब्रिटिश गवर्नमेंट के आ, सामने गोलमेज कॉन्फ्रेंस के माध्यम से रखी थी। और जब इस देश के दलितों की स्थिति, वंचितों की स्थिति बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने बताई कि यहाँ जो एक वर्ग के लोग जिनके साथ इंसान से भी बदतर सलूक किया जाता है, तो बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने सेपरेट इलेक्टोरेट हासिल किया था, जिसमें दो मतों का अधिकार अनुसूचित जाति जनजाति वंचित वर्ग के लोगों को दिया गया था। उसको लेकर के महात्मा गांधी ने यरवदा जेल में आमरण अनशन किया और आमरण अनशन इस हद तक पहुंच गया कि बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पर चारों तरफ से एक दबाव बनाने की प्रक्रिया शुरू हुई। तो उस समय एक Babasaheb Ambedkar और महात्मा गांधी के बीच में जो लोग थे उनके बीच में एक समझौता हुआ और उस समझौते में ये डिसाइड हुआ था कि जनसंख्या के आधार पर अनुसूचित जाति जनजाति और ओबीसी के लोगों को सरकारी नौकरियों में, शिक्षण संस्थाओं में, विधायिकाओं में, संसद में प्रोपोर्शनेटली रिप्रेजेंटेशन दिया जाएगा जनसंख्या के आधार पर। तो 24 तारीख को हमने इसीलिए चुना है कि आज जितने भी सरकारी उपक्रम हैं जिनमें बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की कड़ी मेहनत के बाद जो हमें आरक्षण का प्रावधान मिला है, जिसके माध्यम से हमारे एक जो पीढ़ी थोड़ा सा ऊपर उठने का प्रयास किया है, जो देश की मुख्य धारा में जुड़ने का प्रयास कर रही है, आगे आने वाला जो हमारा समाज है, आगे आने वाली जो पीढ़ी है, अगर रेल को निजीकरण के हाथों में दे दिया जाएगा या एयर इंडिया को बेच दिया जाएगा, रेल के स्टेशनों को बेच दिया जाएगा, रेल की गाड़ियों को निजी हाथों में चलाने के लिए दे दिया जाएगा, तो रोज़गार के जो अवसर हैं, क्योंकि प्राइवेटाइजेशन में अनुसूचित जाति जनजाति के लिए आरक्षण का कोई प्रावधान नहीं है। अगर आरक्षण का कोई प्रावधान प्राइवेटाइजेशन में होता तो ये बात मानी जा सकती थी कि बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी के बीच में जो पैक्ट हुआ है वो शत प्रतिशत लागू करने की बात सरकार कर रही है। लेकिन हमें ऐसा लग रहा है कि ये निजीकरण के माध्यम से, निगमीकरण के माध्यम से रेलों को प्राइवेट हाथों में चलाने के लिए देने के लिए और स्टेशंस जो मॉडर्न स्टेशन के नाम पर या बुलेट ट्रेन चलाने के नाम पर जो प्राइवेट प्लेयर्स को चलाने के लिए ट्रेन दी जा रही है, तो एक सोची समझी चाल है जो निजीकरण को, जो निजीकरण के माध्यम से आरक्षण को ख़त्म करने का प्रयास किया जा रहा है। इसी को लेकर के हमने पूरे देश में राष्ट्रव्यापी आंदोलन, विरोध प्रदर्शन का आयोजन किया है और सभी जो अन्य संगठन हैं, गैर रेलवे संगठन, उनको भी हमने आमंत्रित किया है कि आज रेलवे में निजीकरण हो रहा है, डिफेंस में भी निजीकरण की प्रक्रिया चल रही है, एयर इंडिया को भी बेचने का प्रयास किया जा रहा है, एमटीएनएल को, बीएसएनएल को भी बेचने का प्रयास किया जा रहा है, ऑयल कॉरपोरेशन में भी प्राइवेट सेक्टर को लाने का प्रयास किया जा रहा है। यानी कि जो भी सरकारी उपक्रम हैं उनको निजी हाथों में देने का काम किया जा रहा है। तो इसका हम विरोध करेंगे 24 तारीख को ये बताने का कि या तो बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी के बीच में ये दो महापुरुषों के बीच का समझौता नहीं था, दो इंसानों के बीच का समझौता नहीं था, ये दो समाज के बीच का समझौता था। और ये समझौता इसलिए हुआ था कि अनुसूचित जाति जनजाति के लोगों को, वंचित वर्ग के लोगों को एक उचित प्रतिनिधित्व दिया जाएगा सरकारी संस्थाओं में। अगर वो सरकारी संस्थाएं निजी हाथों में देने का काम किया जा रहा है तो हम ये याद दिलाना चाहते हैं भारत सरकार को, या तो Puna Pact को शत प्रतिशत लागू करने का विचार बनाओ अपना, या फिर दो वोट का अधिकार जो अनुसूचित जाति जनजाति को बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने ब्रिटिश गवर्नमेंट के कड़ी बड़े मशक्क़त के साथ जो हासिल किया था वो हमको वापस किया जाए।
अच्छा अशोक जी, जिस तरीके से रेलवे कर्मचारियों की संख्या कभी 16 लाख हुआ करती थी, आज घट के तेरह लाख रह गई है। अगर ये रे, रेलवे डिपार्टमेंट जो है निजी हाथों में चला जाएगा तो इससे और कितने कर्मचारी आहत होंगे?
देखिए, किसी समय पे जो बता रहे हैं आप 16 लाख कर्मचारी थे रेल के अंदर, आज 13 लाख और साढ़े बारह लाख घट करके हो गए हैं, आगे और भी होंगे, क्योंकि अभी जो रेल ने विचार बनाया है कि 109 रूट पे एक सौ इक्यावन ट्रेन जो है प्राइवेट प्लेयर्स के द्वारा चलाई जाएगी। माननीय रेल मंत्री जी का ये मतलब तर्क है कि हम रेलवे में कोई निजीकरण नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ पाँच परसेंट गाड़ियों को निजी हाथों में देने का काम कर रहे हैं। हम ये कहना चाहते हैं कि जो निजी हाथों में माननीय मंत्री जी प्राइवेट प्लेयर से चलाने का काम कर रहे हैं, और उनका तर्क यह है कि 160 किलोमीटर की गति से ट्रेन चलेगी, जो पैसेंजर्स होंगे उनको गंतव्य स्थान पर जल्दी से जल्दी पहुंचाया जाएगा एक सौ साठ की स्पीड से। और जो कोचेज होंगे वो मॉडर्नाइज कोच होंगे, बड़े स्टैंडर्ड के कोच होंगे, विश्व स्तरीय सुविधा हम उनमें प्रदान करेंगे। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो पाँच परसेंट की जो चलाने की प्रक्रिया जो माननीय भारत सरकार ने निजी प्लेयर्स को देने की की है, तो ये काम रेलवे के कर्मचारियों द्वारा भी किया जा सकता है। ये काम रेलवे के कर्मचारियों के द्वारा भी वर्ल्ड क्लास सुविधा दी जा सकती है। ये क्या गारंटी है कि जैसे कि तर्क दिया जाता है कि भाई जल्दी से जल्दी गंतव्य स्थान पर पैसेंजर्स को पहुंचाया जाएगा। आज भी हमारी रेलवे के द्वारा जो रेल ट्रेन चलाई जा रही है, रेलवे में जो पैसेंजर हम ढुलाई करते हैं, गाजियाबाद से लेकर के नई दिल्ली, पलवल से लेकर नई दिल्ली दस रुपये में लेके आते हैं, जबकि रोडवेज का किराया पैंतालीस सौ पचास रुपये है। प्राइवेट प्लेयर्स के द्वारा अगर इन रूटों पर ट्रेन चलाई जाएगी तो मैं समझता हूं कि आने वाला समय प्राइवेट अपनी तरीके से रोज़गार पैदा करेगा, प्राइवेट लोग अपनी तरीके से भर्ती करेंगे, जो सरकारी नौकरियां हैं वो धीरे धीरे ख़त्म होती जाएंगी। आज पाँच परसेंट प्राइवेटाइजेशन रेल को चलाने का काम कर रहे हैं, कल हंड्रेड परसेंट करने का काम किया जाएगा, क्योंकि ये एक थोड़ा सा प्रैक्टिकल करके देखा जा रहा है कि इसको किस तरीके से जो रेलवे में कर्मचारी यूनियंस हैं या जो कर्मचारी संगठन है उसको कैसे डाइजेस्ट करते हैं। अगर ये पाँच परसेंट का जो चलाने की प्रक्रिया जो भारत सरकार की है, इसको रेलवे यूनियन ने डाइजेस्ट कर लिया तो आगे आने वाले समय में पचास परसेंट रेलवे प्राइवेट के द्वारा चलाई जाएगी और पूरी की पूरी रेलवे जो है प्राइवेट लोगों के हाथ में दे दी जाएगी। और प्राइवेट लोगों के हाथ में देने का मतलब ये है कि जो रोज़गार के अवसर जो सबसे ज़्यादा अवसर पैदा करती है रोज़गार के रेल रेल जो विभाग जो है वो आगे आने वाले समय में रोज़गार घट के बहुत कम रह जाएंगे। और ख़ास करके अनुसूचित जाति जनजाति को जिनको आरक्षण के नाम पर नौकरी मिलती है, जिनको मतलब बड़े संघर्ष और मशक्क़त के बाद बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने ये अधिकार दिलाया है, ये निश्चित रूप से ख़त्म होने की कगार पर है। और एक ये साजिश के तहत प्रक्रिया शुरू की जा रही है कि धीरे धीरे निजीकरण कर दिया जाएगा, उसमें आरक्षण का कोई प्रावधान होगा नहीं। तो अनुसूचित जाति जनजाति जिनकी स्थिति आज से पचास साठ साल पहले थी, सौ वर्ष पहले जिन लोगों की जो स्थिति थी उसी स्थिति में वो लोग आ जाएंगे। और जिस तरीके से रोज़गार के अवसर कम हो रहे हैं तो नेचुरली रेल के अंदर जो रोज़गार है वो कम होगा। कभी सोलह लाख हुआ करता था, फिर चौदह लाख हुआ, आज तेरह लाख है, कल बारह लाख होगा, फिर धीरे धीरे सने सने वो ख़त्म होता चला जाएगा। तो मैं ये आह्वान करना चाहता हूँ अपने सभी समस्त अनुसूचित जाति जनजाति अधिकारी कर्मचारी संगठनों को, All India S C S T railway employee association इस एक संघर्ष की राह पर चली हुई है। और ख़ास करके उन ट्रेड यूनियन के लोगों को भी मैं आह्वान करना चाहता हूँ जो लोग ये विरोध कर रहे हैं कि भाई हम निगमीकरण नहीं होने देंगे, हम निजीकरण नहीं होने देंगे, हम उनके भी साथ हैं, वो हमारा साथ दें। और अन्य विभागों के लोगों को भी हम कहना चाहेंगे कि आज रेलवे में निजीकरण हो रहा है, आपके यहाँ भी निजीकरण की प्रक्रिया धीरे धीरे शुरू हो रही है। तो 24 तारीख एक ऐतिहासिक दिन है जब बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी के बीच में अनुसूचित जाति जनजाति वंचित वर्ग के अधिकारों को लेकर के जो समझौता हुआ था, उस समझौते की याद दिलाएं भारत सरकार को। अपने अपने स्थान पर जहाँ जहाँ आप लोग हैं, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट स्तर पर हैं, राज्य स्तर पर हैं या किसी डिपार्टमेंट में हैं, डिपार्टमेंट में हैं तो डिपार्टमेंट के हेड को अपना ज्ञापन सौंपें, या आप डिस्ट्रिक्ट स्तर पर हैं तो आप कलेक्टर को अपना ज्ञापन सौंपें, प्रधानमंत्री को एड्रेस करते हुए, जिससे कि हमारी बात माननीय प्रधानमंत्री भारत देश के सरकार के पास में ये बात पहुंचे कि इस देश के जो अनुसूचित जाति जनजाति के लोग हैं, इस देश के युवा जो लोग हैं, युवा बेरोजगार हैं, जो नौकरी की तलाश में भटक रहे हैं, वो आपसे उम्मीद लगाए हुए हैं। आप 24 तारीख के ऐतिहासिक दिन को याद करते हुए इस निगमीकरण और निजीकरण को बंद करने का प्रयास करें, इसको ख़त्म करने का प्रयास करें। इसको अनुसूचित जाति जनजाति वर्ग के लोग सहन नहीं।